कि अलो दोस्तों आज हम आप पढ़ने जा रहे हैं पार्टनर्शिप का पहले चैप्टर जिसको हम बोजते हैं पार्टनर्शिप का मतलब होता है कि पार्टनर्शिप के बारे में जानना उसके रूल, रेगुलेशन, नेचर इन सब के बारे में आप इस चैप्टर में जानोगे बहुत ही ध्यान से करना है आपको यह चैप्टर क्योंकि इसी से आगे वाले जितने भी पार्टनर्शिप के टॉपिक हैं सबके लिए आपके लिए बेस क्रियेट होगा आपको बड़े अराम से करना है इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको इजी चैप्टर है यह सब तोस्त आगे बढ़ते हैं सबसे बड़ी बात यह पार्टनर्शिप पार्टनर्शिप में यह सारी चीज़े होती है यह किस के द्वारा होती है तो दोस्त गॉष्ट four में लिखा है meaning partnership का मत्रद तो partnership का meaning क्या है partnership is the relation between person कितने person कम शकम दो who have agreed to share the profit जो profit को share करने के लिए तयार हो और फिजनेस एक business का carried on by the all सब के सब carried करें या फिर उसमें से कोई एक जो उन सब के विहाब पे work करता हो उसको हम बोलते हैं partnership देखिए अगर इसी चीज को मैं करूँ जाए तो मैं बोलू कि elements क्या है मेरे पास partnership के इसको elements बोलते हैं या फिर इनहीं के द्वारा आपको पता लगाना है कि ये partnership है कि नहीं देखिए पहली जी कम से कम दो दो person होने चाहिए दूसरी चीज agreement होना चाहिए persons के बीच में तीसरी चीज carried on a business business means legal business होना चाहिए फूर्थ पॉइंट इस profit sharing ये सबसे important point है इसका कि profit sharing भी होना चाहिए और पांचवी चीज है जी आपकी mutual agency अगर इसी में मैं अगर discuss करूँ तो first point हुआ मेरा तो दोस्त मेरा first point हुआ two or more person देखिए partnership के लिए सबसे जरूरी होता valid partnership के लिए there must be at least two person कम से कम दो होने चाहिए ज़ाद से ज़ाद क्या range है आगे बताएंगे at least two person कम से कम दो होने चाहिए अब persons में क्या कोई भी person चलेंगे नहीं persons में कौन कौन नहीं हो सकते है आपके minor जिसकी उमर 18 वर्ष से कम हो उसको minor कहा जाता है unsound mind तो माले जो दोस जैसे agreement बनाएंगे तो अगर उसको सोचने समझने की छमता ही नहीं है जब वो सामने वाला आपकी बात ठीक से समझी नहीं पारा है तो किस बात का agreement बनेगा तो ये भी persons में include नहीं होंगे alien enemy जैसे कि हमारे शत्रू दो सत्रू देश सत्रू देश में कैसे कैसे आएंगे जैसे कि पाकिस्तान वगरा ये सब नहीं होने चाहिए तो ये सब persons की category में नहीं आते हैं आगे अगर बात किया जाए तो maximum number of partnership में कितने member होने चाहिए maximum number 50 देकि दोस्त कल लोग आपको 100 बताएंगे पर 100 नहीं 50 50 लेकिन अब एक एक्जाम के लिए question दोस्त बनता है मेरा कि कौन कहता है कि कम से कम 2 और ज्यादा से ज्यादा 50 मेंबर होने चाहिए देखिए common mistake जो करते हैं सब लोग क्योंकि आपको option ऐसा दिया होगा उसमें आप सोचेंगे कि partnership काम chapter पढ़ रहे हैं सर ने act भी बताया है इंडियन partnership act तो आप कहोगे कि इंडियन partnership act 1932 विल्कुल नहीं कहीं भी partnership act members के बारे में जरा भी नहीं बताती कौन बताता है आपको ये बताता है जी Companies Act Companies Act 2013 और section भी दोस्त आप लिख लो हो सकता एक्जाम में आप से पूछी ले section है आपका 463 section 463 तो ये आपका कहता है कि इतने members होने चाहिए तो exam में ये बात आपको ध्यान रखना है exam में जो हमको answer देना है वो हमें देना है Companies Act 2013 कि section में कहता है section 464 video के आगे मैंने आपको 463 थोड़ा सा correction कर ले ना 464 है section Companies Act ना कि partnership act आप partnership एक बिल्कुल मत करना next है आपका agreement agreement का मतलब होता है partnership आती ही जब है agreement के बाद पहले agreement होना चाहिए किसके बीच में दो separate entities entities mean person to person company to company company और person जो की contract में enter हो सके जो competent हो कौन कौन competent नहीं होता मैंने आपको आगे बता दिया minor नहीं होता, unsound mind नहीं होता alien enemy नहीं होते, ये सब competent नहीं होते agreement can be return और oral बोथ हो सकते दोनों, ये exam में ध्यान रखना कई बाद पूछ ले, option में return भी होगा oral भी होगा और बोथ होगा, और ननब दीज भी हो सकता ऐसे option हो सकते, तो आपको ध्यान रखना है oral और return, कई लोग सोचते है, return ही होगा नहीं, return नहीं, oral oral भी हो सकता है आपका carrying on a legal business carrying agreement, क्यों बना किस के लिए हुआ, business को चलाने के लिए कैसा business, legal business क्यों चलाना है हमें, profit earn करने के मकसद से, हमको profit earn करना है, याद रखना हमारा main काम है, profit earn करना there can be no partnership, कोई partnership नहीं हो सकती, to do है social or charitable work, जहां पर profit earn करने का motive नहीं है, वहां पर partnership नहीं होगा, वो NPO हो सकता है, non-profit organization आपने बनाई है, यह सब चीजे हैं next आई है, profit sharing इस सबसे ज़्यादा important, most important element essential element partnership का क्या है, profit sharing, या फिर आपसे exam में एक number का question पूछ सकता है essential element of partnership is profit sharing, या फिर primary face evidence of partnership is profit sharing, क्योंकि अगर profit नहीं है, तो agreement बनाने के बावजूद भी आपका बेकार है, कोई काम नहीं profit की ही वज़े से आपका क्या हो जाता है partnership बनता है agreement आप कई और चीज़ों का भी कर सकते हो लेकिन जब तक आपका profit sharing का element नहीं है, तो partnership नहीं है जैसे देखिए example दूँ एक person A है, एक person B है दोनोंने मिलके agreement किया, लेकिन profit ना होने की वज़े से वो partnership ना कहला के non-profit organization या फिर joint venture, ये सब चीज़े कहला सकते हैं, इनको बोलते है non-profit organization या joint venture भी हो सकता है और A plus B है, दो partner agreement भी हुआ साथ में profit का भी element है तो आपका वो बन गया partnership तो exam में आपको ध्यान रखना है कि आप से question पूछेगा, प्राइम फेसर आविडेंस of partnership is profit sharing या important essential, essential element of partnership is profit sharing next आईए दोस्त, mutual agency mutual agency क्या होता है कि जो partnership के partner होते हैं वो अपना काम, सबका काम करेंगे या तो business जो चलाया जागा वो सबके द्वारा चलाया जागा और अगर सारे नहीं चला सकते उसमें से कोई भी चलाया तो वो सबके लिए काम करेगा सिरफ अपने लिए नहीं अपने लिए तो करेगा साथ के लिए, दूसरे के लिए भी लेकिन क्या जो दूसरे के लिए काम किया है क्या वो liable है कोई भी act जो उसने काम किया other partner ने तो बिलकुल liable है चाहे हो participate कर रहा हो या ना कर रहा हो वो work के लिए liable होगा ही होगा each partner whether the participating in management or not will be liable for act done by the other partner in ordinary cause of business आपको example दे देता हूँ A, B, C तीन partner है A के पास time नहीं है काम करने के लिए तो B और C ने काम किया तो ये B और C सिरफ अपने लिए नहीं A के लिए भी काम कर रहे है suppose कर ये loss हो गया तो loss क्या B और C ही भरेंगे नहीं A भी भरेंगा क्योंकि A भी liable है उसके लिए basic से वो काम नहीं कर रहा है लेकिन B और C ने जो work किया वो A के लिए भी किया तो ये तीनों के लिए होता है तो ये तीनों ही liable होंगे इसी को हम बोलते है agent और principal relationship A ने काम नहीं किया B और C ने किया अपना तो किया ही किया साथ में A का भी किया तो B और C ने जो work किया उनको बोलते है जी principal B और C यहाँ principal हुए और A के लिए किया तो A यहाँ पे agent है तो इसलिए आप यह बात ध्यान रखिएगा Next है यह partnership deed Partnership देखिए agreement से बनता है Agreement can be written और oral दोनों हो सकते है लेकिन जो agreement return हो जाए तो वो document बन जाता है और उस document में जो जो लिखा होता है उसी के अंदर लिखे होए को हम बोलते है Partnership deed लिखे लिखा होगा होगा यह सब partner की सहमती से होता है इसलिए इसको आप partnership deed में क्या क्या हो सकता है Name and address of all partner सबके name and Name, nature and place and head office of a business इस सब लिखा होगा आपका duration of partnership partnership का duration कितना होगा पून जी कितना लगाएगा कौन सा partner यानि कि amount of capital contributed by the each partner Profit sharing ratio क्या होगी जो profit होगा उसको कैसे कैसे बाटा जाएगा जो ratio होगी वो आपस में decide करेंगे उस document में लिख दिया जाएगा जो आपने पैसा लगा है उसके interest कितना मिलेगा या आपने किसी से loan लिया है तो उसके कितना interest देना पड़ेगा ये सब इसमें लिख्खा होगा Method of Valuation of goodwill Goodwill कैसे हम treat करेंगे ये भी आपको लिख्खा होगा देखिए जो लिख्खा है वो तो लिख्खा है उसमें कोई प्राब्लम नहीं है हमारे इंडिया में एक प्राब्लम है जो लिख्खा है वो दिखता है जो नहीं लिखा वो दिखा ही नहीं है, लेकिन कई बार जो चीजे नहीं लिखी हुई होती, उसको बोलते हैं, जी हम absence of partnership deed, देखिए जो लिखा है उसमें तो कोई problem ही नहीं है, वैसे हम दे देंगे, जैसे लिखा हुआ 10% interest का, capital 10% हो गया आपका, तो आप interest दे देंगे उसमे 10%, माले जो किसी partner को salary और commission के बार में लिखा है, उसमें deed में, तो भी आप दे देंगे, उसमें कोई problem नहीं है, लेकिन जो नहीं लिखा हुआ तब क्या करेंगे हम, तो देखिए, अगर नहीं लिखा हुआ कुछ, in the absence of partnership deed, या silent है partnership deed, तो याद रखिएगा, ये आपको पूर partnership में कई बार आएगा, और आपको बहुत परिसान करेगा, long questions में भी, देखिए, जो लिखा है, उसमें तो कोई problem ही नहीं है, हम वैसे कर देंगे, लेकिन लिखा तब क्या करेंगे, तो देखिए, interest on capital, अगर कोई partner अपनी पूनजी पे interest मांगता है, तो नहीं दिया जाएग अगर नहीं लिखा हुआ, तो क्या करोगे, नहीं दोगे, देंगे, यहां देना पड़ेगा, equally, बराबर बराबर बटेगा तीनों partner में, नहीं लिखा हुआ, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर लिखा है, जैसे जैसे, तो वैसे ही देना आपको, और interest on loan, loan पे interest, 6% per annum, किन अगर absence है, silent है, कुछ भी नहीं बोल रहा है, ना लिखा है, ना कहीं कुछ भी, तो सिरफ दो चीज़े ही दी जाती है, एक तो profit sharing ratio equally, और interest on loan, जो होता है, उस पे 6% per annum, यही है, बाकि next class में डिसकर हैं, थैंक्यू, थैंक्यू very much